हेलो फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए दिया हुआ है कि टर्मन ने बुद्धि लब्धि को कितने प्रकार में वर्गीकृत किया हुआ है। ये आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, जैसे कि जो 130 से अधिक जिसकी बुद्धि लब्धि होगी वो प्रतिभाशाली बुद्धि, 121 से 130 के बीच में जो होगी वो प्रखर बुद्धि, 111 से 120 तक की जिसकी बुद्धि लब्धि होगी वो तीव्र बुद्धि, 91 से 110 तक की जिसकी होगी वो सामान्य बुद्धि, 81 से 90 तक की मंद बुद्धि, 71 से 80 तक की अल्प बुद्धि, 71 से जो कम होगा वो जड़ बुद्धि होगा। तो यहाँ पे ज़्यादा से कम की तरफ दिया हुआ है कि सबसे ज़्यादा बुद्धि लब्धि होगी तो वो बालक क्या कहलाएगा और जिसकी सबसे कम बुद्धि लब्धि होगी तो वो क्या कहलाएगा। तो आपसे एग्जाम में अधिकतर पूछा जाता है, जैसे कि यहाँ पे देखिए पूछा गया था टर्मन के अनुसार 90 से 100 तक की बुद्धि लब्धि का बालक माना जाता है, क्या माना जाता है 90 से 100 तक का, तो ये सामान्य बुद्धि होगा।